हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे इलेवेंथ अक्टूबर यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। इस वीडियो में दोस्तों चर्चा करेंगे PLAZA WIRES, TATA TECHNOLOGIES और एक नया मेन बोर्ड आईपीओ। जी हाँ, एक नया मेन बोर्ड आईपीओ का अनाउंसमेंट हो चुका है जिसका नाम है I R M energy. I R M energy के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे, तो वीडियो को दोस्तों पूरा ज़रूर देखिएगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, नया मेन बोर्ड आईपीओ का अनाउंसमेंट हो चुका है और डेट्स भी निकल कर आ चुकी है, प्राइस बैंड भी निकल कर आ चुका है और नाम है दोस्तों इस आईपीओ का I R M energy. I R M energy का आईपीओ दोस्तों 18 अक्टूबर से 20 अक्टूबर के बीच में ओपन होने वाला है। दस रुपये का इसका फेस वैल्यू रहेगा। फाइव हंड्रेड एंड फाइव रुपीज़ का कंपनी ने प्राइस बैंड तय किया है। फोर एटी से फाइव जीरो फाइव का है, बट अगेन हमेशा प्राइस बैंड पे ही शेयर्स आते हैं, तो पाँच सौ पाँच रुपये का इसका प्राइस बैंड है। ट्वेंटी नाइन शेयर्स मिलेंगे आपको कुल मिलाकर एक लॉट में। टोटल इस आईपीओ का जो इशू साइज है वो 545 करोड़ का है और ये पूरा का पूरा दोस्तों फ्रेश इशू होने वाला है, यानी 545 के 545 करोड़ रुपीस कंपनी के पास जाएंगे और कंपनी खुद इसका यूटिलाइजेशन करेगी। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए भी एक डिस्काउंट रखा है, तो इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए जो शेयर रखा है उसमें जो डिस्काउंट रखा है वो फोर्टी एट रुपीज़ पर शेयर का होने वाला है और इसकी listing B S E, N S E दोनों पर होगी। खास बात इस आईपीओ की यही है कि इसके अंदर दोस्तों जो पोर्शन है उसमें क्यू आई बीज के लिए फिफ्टी परसेंट, रिटेलर्स के लिए थर्टी फाइव परसेंट है, यानी रिटेलर्स के लिए इसमें पैंतीस परसेंट का हिस्सा रखा गया है और एच एन आई के लिए पंद्रह परसेंट बेसिकली इस आईपीओ के अंदर ऑफर रखा गया है। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि जो पोर्शन है उसमें रिटेलर्स के लिए ठीक ठाक पोर्शन रखा गया है पैंतीस परसेंट का और पंद्रह परसेंट का इसमें एच एन आई के लिए और सबसे बड़ा पोर्शन इसमें क्यू आई बीज के लिए। कंपनी के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। वैसे तो पूरा डिटेल वीडियो लेके आऊँगा, बट शॉर्ट में आपको कंपनी के बारे में बता देता हूँ कि कंपनी दोस्तों एक गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है और कंपनी अपना काम करती है, इसमें डेवलप करती है, ऑपरेट करती है और एक्सपांड करती है local natural gas distribution network. I R M energy एक वैल्यू ड्रिवन एनर्जी एंटरप्राइज है जो इंडस्ट्रियल, कमर्शियल, डोमेस्टिक और ऑटोमोबाइल कस्टमर्स को सर्व करती है। तो इस तरह का दोस्तों काम है कंपनी का। इनका प्रेजेंस ज़्यादातर आपको गुजरात में देखने को मिलेगा। एक जगह है फतेहगढ़ साहिब पंजाब के अंदर, वहाँ पर आपको कंपनी का प्रेजेंस देखने को मिल जाएगा। और दीव और गिर सोमनाथ के अंदर भी दोस्तों कंपनी का आपको प्रेजेंस देखने को मिलता है, जिसमें यूनियन टेरिटरी जो दमन एंड दीव है वहाँ पर और गुजरात के अंदर। बाकी जो कंपनी का प्रेजेंस है वो एक और जगह है जिसका नाम है बाना, बाना संकंत, सॉरी बान संकत डिस्ट्रिक्ट। अब मैं गलत नाम ले सकता हूँ, बट हाँ ये एक डिस्ट्रिक्ट है गुजरात का जहाँ पे इनका आपको कारोबार देखने को मिल जाता है। बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट है वो, ठीक है। तो इस तरीके का बेसिकली कंपनी के पास है। कंपनी का जो क्लाइंटल बेस है नेचुरल गैस का वो कुछ इस हिसाब से कि forty eight thousand one hundred seventy two domestic clients है, one seventy nine industrial units है और two forty eight commercial clients है। बाकी इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे जल्द कि कंपनी किस तरह की है, कंपनी में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, इन सब के बारे में हम अलग से एक डिटेल वीडियो में बात करेंगे। बट हाँ, ये सारी ब्रीफ इन्फॉर्मेशन आपको होपफुली समझ में आ चुकी होगी।
दोस्तों, इसके साथ साथ ही काफ़ी एस एम भी है जो चर्चा में है। तो कल से एक नया S M I P O open होने वाला है जिसका नाम है Arvind and company. Arvind and company दोस्तों आईपीओ ओपन होगा ट्वेल्थ अक्टूबर से सिक्सटीन अक्टूबर के बीच में। ये S M I P O कल से ओपन होगा। दस रुपये का इसका फेस वैल्यू है, फोर्टी फाइव रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, थ्री थाउजेंड शेयर्स मिलेंगे आपको एक लॉट में। फोर्टीन पॉइंट सेवन फोर करोड़ का इस आईपीओ का इशू साइज है और ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू होने वाला है। और इसकी लिस्टिंग कहाँ पर होगी? सिर्फ नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर। एक और एस एम I P O है दोस्तों women cart. Women cart IPO open होने वाला है सिक्सटीन अक्टूबर से एटीन अक्टूबर के बीच में। एटी सिक्स रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। सिक्सटीन हंड्रेड शेयर्स आपको मिलेंगे एक लॉट के अंदर। 9.56 करोड़ का दोस्तों ये इशू होने वाला है और ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू रहेगा। इसकी भी लिस्टिंग कहाँ पर होगी? Only on national stock exchange. एक और एस एम I P O दोस्तों राजगोर कैस्टर डेरिवेटिव्स। तो ये भी एक नया S M I P O, ये सेवनटीन अक्टूबर से ओपन होगा, ट्वेंटी अक्टूबर तक ओपन रहेगा। फिफ्टी रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, थ्री थाउजेंड शेयर्स मिलेंगे एक लॉट के अंदर। Forty seven point eight one crore का ये इशू होने वाला है, जिसमें से forty four point four eight crore का फ्रेश इशू है और बाकी का बचा हुआ थ्री पॉइंट थ्री थ्री करोड़ का ऑफर फॉर सेल। इसकी भी लिस्टिंग एन एस ई पर होगी, यानी ये भी सिर्फ एन एस ई पे लिस्ट होने वाला है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं ग्रे मार्केट पे। तो ग्रे मार्केट में राजगढ़ कैस्टर डेरिवेटिव्स का जो ग्रे मार्केट है वो ऑलमोस्ट छः रुपये ऊपर यानी बारह परसेंट के आसपास का करंट प्रीमियम चल रहा है, जो अपने आप में ठीक है, मतलब कोई बुरा नहीं कह सकता है इसको। देखना ये है कि समय के साथ क्या ये बढ़ पाता है या फिर नहीं बढ़ पाता है। I R M energy grey market चालू हो चुकी है और twenty point seven nine percent ऊपर इसका करंट ग्रे मार्केट चल रहा है, जो अपने आप में काफ़ी दमदार है। एक सौ पाँच रुपये के आसपास का करंट प्रीमियम चल रहा है, जो twenty point seven nine percent ऊपर होता है। अब ये देखना है कि यहाँ से और बढ़ पाता है कि नहीं बढ़ पाता है। एक बात अच्छी ये है कि बाज़ार अभी बढ़िया करता हुआ नजर आ रहा है तो अच्छा कर भी सकता है। बाकी यहाँ वैल्यूएशन वाइज भी मुझे लगता है कि कंपनी बहुत एक्सपेंसिव अपना आईपीओ लेकर नहीं आई, तो यहाँ पर पैसा बनता हुआ नजर आ सकता है। इसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा हाई है। बट हाँ ये है कि एक छोटा लिस्टिंग गेन होगा, बहुत बड़ा लिस्टिंग गेन की पॉसिबिलिटी नहीं है। बट देखते कितना पैसा निकल कर आ पाता है। वुमन कार्ड का कोई ग्रे मार्केट नहीं है और ठीक है, मतलब बहुत बड़ी दिक्कत तो नहीं है क्योंकि काफ़ी S M E I P O रहते हैं एक्शन में। ठीक है, मतलब देखते हैं कितना एक्शन ये रिसीव कर पाता है। अरविंद एंड कंपनी की ग्रे मार्केट में बढ़ोतरी है। कल से ये I P O open होने वाला है, forty four point four four percent ऊपर करंट ग्रे मार्केट है। जब इतनी ऊपर ग्रे मार्केट है तो कह सकते हैं एक्शन भी कल काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा और मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा पैसा निकल कर आएगा। इशू 14.74 करोड़ का तो कोई बढ़ने मतलब भरने वाली कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से भर जाएगा। बट कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव करता है ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। एक अच्छा सब्सक्रिप्शन रिसीव करेगा, इसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी हाई है। अगला दोस्तों आईपीओ आता है committed cargo care. Committed cargo care एक और एनएसई एसएमई इशू है, करीबन थर्टीन परसेंट ऊपर करंट ग्रे मार्केट चल रही है। ठीक है, मतलब आईपीओ का सब्सक्रिप्शन भी अच्छा रिसीव हुआ, eighty seven time subscription receive हुआ है। मुझे लगता है कि देखिए एसएमईज के अंदर भी लोगों का अट्रैक्शन थोड़ा सा ज़्यादा ही देखने को मिल रहा है, बल्कि बहुत सारे ऐसे आईपीओ होते हैं जहाँ पर पैसा मुझे लगता है कि इतना ज़्यादा नहीं आना चाहिए, बट स्टिल आ जाता है, बट क्या कर सकते हैं। बट ठीक है, अब ये आईपीओ लिस्ट होगा अट्ठारह अक्टूबर को और इसका अलॉटमेंट थर्टीन अक्टूबर को आने वाला है। Sharp Chucks grey market almost thirteen percent ऊपर चल रही है, अलॉटमेंट ऑलरेडी आउट है और कल लिस्टिंग भी है इसकी बाजार के अंदर। अब देखते हैं कल कितना ऊपर ये लिस्ट हो पाता है, अब देखते हैं कितना अच्छा रिटर्न इन्वेस्टर्स को ये डिलीवर करता है। अगला दोस्तों आईपीओ आएगा प्लादा इन्फोटेक सर्विसेज का, इसकी भी लिस्टिंग कल है और अच्छी लिस्टिंग होने की एक्सपेक्टेशंस काफ़ी ज़्यादा है। सिक्सटीन परसेंट ऊपर ग्रे मार्केट चल रही है, देखते हैं सोलह परसेंट सत्रह परसेंट ऊपर होता है या फिर उससे कम होता है। अगला है कर्णिका इंडस्ट्रीज़, एक और N S E S M issue, कोई ग्रे मार्केट तो खास नहीं है, चार परसेंट है, बट कल लिस्टिंग है तो कल काफ़ी एस एम ई इसकी लिस्टिंग होने वाली बाजार के अंदर। अब देखते हैं कितने ऊपर ये लिस्ट हो पाता है। अगला है PLAZA WIRES, allotment आउट हो चुका है एंड ज़रूर सिर्फ किस्मत वालों को ये आईपीओ मिला है, तो अगर आपको मिला है तो हार्टली कॉन्ग्रेचुलेशंस, because मिलना बहुत टफ था, बहुत ज़्यादा इसके अंदर कंपटीशन था अलॉटमेंट के लिए और जिनको मिला it's, it's based on your pure luck, right. तो कल इस आई, कल नहीं परसों इस आईपीओ की लिस्टिंग है, थर्टीन अक्टूबर को इस आईपीओ की लिस्टिंग है बाजार के अंदर। देखते हैं कितने ऊपर ये लिस्ट हो पाता है। अच्छा, फोर्टी थ्री परसेंट ऊपर इसकी ग्रे मार्केट चल रही है और ग्रे मार्केट में ना कोई तेज़ी है मतलब करंट लेवल से, ना कोई गिरावट देखने को मिल रही है। Viva trade com B S C S में इशू है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है और लिस्टिंग होगी इसकी भी कल बारह अक्टूबर को। देखते हैं कल कितने ऊपर ये लिस्ट हो पाता है। वैसे I P Os list हो रहे हैं और लगातार लिस्ट हो रहे हैं, जैसे कि आज दोस्तों हुआ था लिस्ट कैनराइज ऑटोमेशन, सोलह परसेंट ऊपर ग्रे मार्केट थी लेकिन लिस्टिंग होती है फोर्टी परसेंट ऊपर। तो इस तरह की चीज़ें भी होती है जहाँ पर more than what expected returns बन जाते हैं और ये अपना आप में काफ़ी शानदार है, काफ़ी दमदार है। एक और दो-, दोस्तों इसी बीच में जो I P Os list हुए हैं जिसमें एक इंपॉर्टेंट I P O है one click logistics. One click logistics की लिस्टिंग आज 41% ऊपर हुई, बल्कि लिस्टिंग एक्सपेक्टेशन ये थी कि 50% से ऊपर करंट ग्रे मार्केट चल रही थी, तो यहाँ पर लिस्टिंग थोड़ी सी नीचे हुई है। लेकिन गोयल सॉल्ट, इसकी लिस्टिंग काफ़ी दमदार हुई है, काफ़ी शानदार हुई है, ये कह सकता हूँ। 100% ऊपर की लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशन तो थी, लेकिन लिस्टिंग होती है दोस्तों 240% ऊपर, मतलब जिसने भी एक रुपये भी लगाया है उसको 242% का रिटर्न मिला है कम से कम। तो आप खुद समझ सकते हैं कि किस तरीके की दमदार लिस्टिंग बेसिकली हुई है ये गो-, गोयल सॉल्ट, मतलब आज जिसको भी अलॉटमेंट मिला उसको, अ, सोना मिल गया, चांदी नहीं, सा-, उसकी सोना हो गया। तो इस तरीके की देखिए चीज़ें होती है एस एम ईज़ के अंदर, बट अगेन ये सिर्फ, अ, गिने चुने I P Os में होती है, तो इस बात का भी खास तौर पर ध्यान रखें। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.